हेलो, आज मैं आपको बताने वाला हूं neuro linguistic programming N L P की जो प्री सपोजिशंस है, मान्यता है या धारणा है, उसके बारे में। जैसा मैंने बताया कि जो धारणा है उसको मान्यता है या प्री सपोजिशंस बोलते हैं, तो उसमें का मैंने पहले वीडियो में कवर किया था कि map is not a territory. फिर दूसरी धारणा मैंने बताया था कि one you already have the resources you need, आपके पास में सब रिसोर्सेज है जो आपको चाहिए वो। तीसरी मान्यता जो है एन एल पी की, कि वो ऐसी है कि one person can do it, if one person can do it you also can learn to do it. Simple बात है वैसे देखा जाए तो, कि यदि दुनिया में कोई भी एक आदमी ने वो काम यदि किया हुआ है तो फिर वो काम आप भी कर सकते हो, और वो काम आपको आता नहीं तो आप सीख सकते हो। ऐसा नहीं है कि मैं नहीं कर सकता हूं, क्योंकि कोई भी व्यक्ति को ऐसा कोई ऊपर से टपका नहीं है और कोई भी व्यक्ति को ऐसा कोई बड़ा भेजा नहीं है। जन्म के समय सब लोग सरीके रहते। जन्म जब लिया तब कोई डॉक्टर, वकील, इंजीनियर, टीचर कोई पैदा नहीं हुआ। जन्म के समय सब लोग, सब बच्चे जो थे वो बच्चे थे, मतलब दुनिया के हर माँ ने एक बच्चे को जन्म दिया हुआ है। बाद में उसको जो एजुकेशन, शिक्षा मिली, संस्कार हुए, वहां से वो वैसा वैसा बन जाता है। तो एक बनता है फिर आप भी बन सकते हो। जैसा एक कोई एक्टर, बड़ा एक्टर अमिताभ बच्चन है और वो एक्टर बड़ा बन सकता है, तो आप भी बड़ा एक्टर बन सकते हो। आपको इतना ही करना पड़ेगा, उसने जो जो किया वो आपको करना पड़ेगा। सचिन तेंदुलकर इतना महान खिलाड़ी, क्रिकेटर, एक व्यक्ति यदि कर सकता है, इतना महान खिलाड़ी हो सकता है, तो आप भी कर सकते हो। आपको क्या करना पड़ेगा कि उसके लिए सीखना पड़ेगा। समझो किसको बहुत बड़ी बीमारी है और वो बीमारी के ऊपर उसने विजय हासिल कर लिया या वो बीमारी से अच्छा हो गया, समझो कैंसर है या कोई बड़ी बीमारी है और उसमें से वो बाहर निकल गया, अच्छा हो गया। यदि उसने वो किया तो फिर मैं भी कर सकता हूं। तो उसमें क्या है कि इसमें मैं जो बताया कि कॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड जो है, तो सबकॉन्शियस माइंड जो घोड़ा है और कॉन्शियस माइंड जो घोड़सवार है, तो इसमें यही है कि घोड़ा जो है नब्बे प्रतिशत, तो वो घोड़े को ट्रेन करना पड़ता है और वो घोड़ा जिस तरह से ट्रेन हुआ है उस तरह से वो काम करेगा। तो कॉन्शियस माइंड ने, मतलब घोड़सवार ने घोड़े को ट्रेन करना है। एक बार वो घोड़े को ट्रेन कर दिया तो फिर घोड़ा काम करेगा, और एक आदमी वैसा करता है तो दूसरा आदमी भी करेगा।
समझो आपको सक्सेसफुल होना है तो आप बड़े बड़े व्यक्तियों की जो ऑटोबायोग्राफी है वो पढ़ो, उन्होंने जो किया वो पढ़ो और वो भी अपना वो कृति में लाओ, आप भी सक्सेसफुल हो जाएंगे। तो सक्सेसफुल होना है, सक्सेसफुल आदमी को सुनो, पढ़ो और उसने किया वैसा करो। जो भी आपको बनना है तो आपको वो करना पड़ेगा। तो modelling successful person leads to excellence, ऐसा बोला जाता है। तो आपको मॉडलिंग करना पड़ेगा। मॉडलिंग आप जब करेंगे, वो मॉडल करके सामने रखेंगे, उसने जैसा किया वैसा आप करेंगे तो आप भी वो कर पाएंगे। सो, ये बहुत ही पावरफुल प्रीसपोजिशन है। ये आपको अच्छा लगा तो लोगों को शेयर करो। Thank you very much.